कानपुर के चमंगंज पुलिस और पश्यम स्वाच टीम को बड़ी सफलता हाथ लगी है 25,000 रुपए के वांशिती नामी अपराधी को पुलिस ने देव रात गिरफतार कर जेल भेज दिया है आपको बता दें की 23-27 मार्च को चमंगंज के फ़हीमाबाद निवासी अनूपिस्टिल ने अपने एक साथी के साथ मिलकर चमंगंज शेतर में फारिंग कर दह्षत फैलाई थी अपराधी अनू पिस्टिल के खिलाफ चमन गंज थाने और बेकन गंज थाने में आधा दर्जन से ज़्यादा अपराधी मुकद्ध में दर्ज है अपराधी के उपर 25,000 का इनाम भी था बीवी जीटीएस मूर्ती ने बताया कि चमन गंज और पश्चिम की स्वाथ टीम ने फरार अपराधी को गिरफतार कर जेल भेज दिया है अनू पिस्टिल का एक साथी पहले ही जेल भेजा जा चुका है कन रात सबा 11 बजे ताना चमन गंज शेत्र के अंतरगा चंद्रिका देवी मंदिर के आप हमारे स्वाट टीम जोन पश्चिम के स्वाट टीम और चमन गंज के ताना टीम को बड़ी बहुत बड़ी सफलता मिली है इसमें मार्च मार में एक परिंग की गटना जो हुई थी उसमें शामिल शातिर अपरादी अनु पिश्टल पकड़ा गया है यह हमारे यहां टॉप टेन अपरादी भी है इनके उपर करीब साथ मुकदमे है और यह 25,000 इनामी भी है इस पर हमने यह गटना होने के बाद इस पर हमने एक अविशज टीम गटित की थी उसी टीम का यह सफ़ाता है तो हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हां बेल आइकॉन दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर का अपडेट आप तक पहुँचे तुरंद आप हमें स्टार ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलू कर सकते हैं हमारे आइडी है अट तरेट ज्यम्धी ड्यूस फ्लाश